Assalamualaikum KG Class, Good Morning Students, Welcome to the Online Classes in Oxford Grammar School, I hope you will be fine, I am your Math Teacher, Now I deliver Lecture No. 4 Take your book and open the page No. 36 आजका मेरा टोपिक है Ascending and Descending Order. Ascending means small to big, चोटे नमबर से बड़े नमबर की तरफ जाना और descending order means big to small, बड़े नमबर से चोटे नमबर की तरफ जाना. सबसे पहले हम ascending order को डिफाइन करते हैं ascending order क्या होता है चोटे नमबर से बड़े नमबर की तरफ जाना इसके यह write क्या हुए है we go up from small to big यह देखें stairs बनाई हुई है यह चोटे नमबर से बड़े नमबर की तरफ जा आ रहें 5 से बड़े नमबर की दरफ जा आ रहें नीचे से उपर जाना Ascending order कहलाता है Descending order means बड़े नमबर से चोटे नमबर की दरफ आना जैसे के ये राइट किया हुआ है बड़े नमबर से चोटे नमबर की दरफ आ रहें उपर से नीचे की दरफ आना descending order कहलाता है ascending order क्या होता है चोटे नमबर से बड़े नमबर की दरफ जाना और descending order क्या होता है बड़े नमबर से चोटे नमबर की दरफ जाना अब हम ascending order करते हैं write 1111 6 1515 9 and 1818 in ascending order numbers write किये हैं हमने इनको ascending order में लिखना है सेंडिंग ओडर क्या होता है छोटे नंबर से बड़े नंबर की तरफ जाना सबसे पहले हम छोटा नंबर देखके वो राइट करेंगे सबसे छोटा नंबर कौन सा है 6 6 राइट करेंगे उससे बड़ा नंबर कौन सा है 9 9 राइट करेंगे 9 से बड़ा नंबर कौन सा है इनमे क्या write करना है 18 18 यह हमने किस order में लिखा है हमने ascending order में लिखा है ascending order क्या होता है चोड़े number से बड़े number की तरफ जाना हमने चोड़े number से बड़े number की तरफ लिखा है यह कौन सा order था यह ascending order था write 1010 3 17 17 8 and 20 20 in descending order अब हमने इन numbers को किस order में लिखना है descending order बड़े नमबर से चोड़े नमबर की तरफ जाना है सबसे पहले हम बड़ा नमबर देखते हैं कौन सा है 2, 0, 20 इधर हमने क्या राइट करना है 2, 0, 20 इससे चोड़ा नमबर क्या राइट करना है 1, 7, 17 हम यहाँ क्या राइट करेंगे 1, 7, 17 इससे चोटा नमबर कौन सा है 10 10 10 यहां हम write करेंगे उससे चोटा नमबर कौन सा है 8 यहां हमने क्या write करना है 8 8 से चोटा नमबर कौन सा है 3 3 हम इधर write करेंगे यह हमने किस order में लिखा है descending order में descending order क्या होता है बड़े नमबर से चोटे नमबर की तरफ जाना आज का हमार लक्षे नमबर 4 कम्प्लीट हुआ See you tomorrow, take care, stay home, stay safe, Allah Hafiz